हेलो प्यारे बच्चों, तो पिछला वीडियो जो मैंने बनाया था वो केमिस्ट्री के आल चैप्टर से मैंने लिए थे और सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वहाँ पे मैंने कलेक्ट किए थे। जितने मुझे इंपॉर्टेंट लगे थे वो मैं सभी लेके आया था और आगे भी मैं देखूँगा जितने मुझे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगे वो मैं आपके लिए लेके आऊँगा, ठीक है। इस बार आपको क्या करना है, जितना मैं आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दूँ उनकी आप एक कॉपी बनाइए और उन कॉपी पे आप जितने मैं क्वेश्चन आपको दूँ उनका आप सोल्यूशन करते जाइए, ठीक है। और अगर जिसका सोल्यूशन आप नहीं कर पाते हैं आप हमें बताइए, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा, उसका मैं सोल्यूशन करवाऊँगा, ठीक है। तो मैं केमिस्ट्री का वीडियो बना चुका था, तो आज जो मैं आपके लिए लेके आया हूँ वो Physics का लेके आया हूँ, ठीक है। तो Physics में सभी जितने भी टॉपिक हैं हमारे वो सब इम्पोर्टेंट हैं और आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ पे आपको लिख भी दिया है कि यूपी बोर्ड क्लास 12 Physics, ठीक है, ये इम्पोर्टेंट टॉपिक यूपी बोर्ड 2025 का जो एग्जाम होगा उसके लिए ये इम्पोर्टेंट रहेंगे, ठीक है। कक्षा 12 भौतिक विज्ञान, यानी अगर आपको 70 में 70 नंबर पाना है तो आप हमारा ये पीडीएफ ले लीजिए और इसी पीडीएफ से आप तैयारी कीजिए, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आने वाला है, ठीक। इस चीज़ का आप ध्यान रखें। यूपी बोर्ड के जितने भी यहाँ पे आपको जो चैप्टर हैं, मैंने सभी चैप्टर वाइज एक एक क्वेश्चन को यहाँ पे लिया है जो मुझे इम्पोर्टेंट लगा वो, ठीक है। और मैंने सब ज़्यादातर वही क्वेश्चन लिए जो एग्जाम में आए हुए हैं या एग्जाम में आने वाला है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। और चलते हैं हम लोग पहले टॉपिक पे, क्वेश्चन नंबर 1 पे, और देखते हैं यही हमारा पहला चैप्टर है। आप लोग चैप्टर देखिए जरा। चैप्टर है विद्युत आवेश, विद्युत क्षेत्र एवं विद्युत विभव, ठीक है। ये हमारे पास हमारा चैप्टर का नाम है, आप लोग देख सकते हैं, आपकी स्क्रीन पे आपको दिखाई पड़ रहा होगा, ठीक। अब देखिए यहाँ पे पहले ही क्वेश्चन आपको दिया गया है कि आवेश के मध्य लगने वाला विद्युत बल की सहायता से वैद्युतशीलता का विमीय सूत्र या समीकरण निकालिए। यानी आवेशों के मध्य एक बल लगता है, वो बल का नाम होता है कूलाम बल। क्या होता है? कूलाम बल होता है, ठीक है। तो वही आपको यहाँ पे देना होगा। दूसरा आपके पास क्वेश्चन है कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की परिभाषा दीजिए तथा इसका मात्रक बताइए आप, ठीक है। यहाँ पे आपको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की परिभाषा लिखनी है और उसका मात्रक लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया, कूलाम का विद्युत बल संबंधी नियम लिखिए। यहाँ पे आपको कूलाम का पूरा नियम लिखना है, ठीक। पहले ही चैप्टर से है ये सब। सेकेंड फोर्थ क्वेश्चन है कि विद्युत द्विध्रुव के लिए निरक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए व्यंजक प्राप्त कीजिए, ठीक है। यहाँ पे निरक्षीय स्थिति में दिया गया एक अक्षीय स्थिति और होती है, वो शायद मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं की, तो आप अक्षीय स्थिति वाला भी डेरिवेशन कर लीजिएगा, ठीक है, अक्षीय स्थिति में भी।
तो निरक्षीय और अक्षीय दोनों स्थिति में आपको डेरिवेशन करना है। क्लियर? आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव कि वैद्युत क्षेत्र में वैद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य के लिए क्या करना है, आपको सूत्र स्थापित करना है। ठीक है, यानी जो घुमाने में किया गया कार्य हमारा होता है डब्लू, तो वो आपको ज्ञात करना है। डब्लू बराबर, या आपने फार्मूला देखा हो यू बराबर पी ई कॉस थीटा करके जो फार्मूला होता है वो आपको डिफाइन करना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पे दिया गया है कि एक समान वैद्युत क्षेत्र में रखे वैद्युत पर लगने वाले महत्तम बल आघूर्ण का व्यंजक प्राप्त कीजिए तथा इसके आधार पर वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की परिभाषा दीजिए। ठीक है, तो ये आप क्वेश्चन देख लीजिएगा, आपके बुक में सभी क्वेश्चन मिलेंगे आपको, या आपने जहां पढ़ा है तो टीचर ने ये आपको कराए होंगे। सेकेंड चैप्टर हमारा है वैद्युत फ्लक्स तथा गॉस की प्रमेय। ठीक है, इसमें से आपको क्वेश्चन क्या-क्या पूछे जा सकते हैं। नंबर एक यही पूछा जा सकता है कि गॉस की प्रमेय क्या है, ये B B I M P. ठीक है, ये तो आप समझ ही लीजिए, ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। गॉस की प्रमेय क्या है, इसका निगमन कीजिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिए। सेकेंड नंबर मैंने लिख भी दिया है यहाँ पे, ये B B I M P question है 2025 के एग्जाम की दृष्टि से। ठीक है, पहला हमारे पास वैद्युत फ्लक्स से क्या तात्पर्य, यानी आपको यहाँ पे वैद्युत फ्लक्स की परिभाषा बतानी है, उसकी बीमा बतानी है और उसका सूत्र भी बताना है, और मात्रक भी आप बताइए क्योंकि मात्रक कई बार एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, मात्रक आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे कि वैद्युत फ्लक्स का मात्रक क्या होता है। सभी बच्चे कमेंट में कीजिए पहले कि वैद्युत फ्लक्स का मात्रक क्या होता है। ठीक है, कमेंट कीजिए आप लोग। तब तक क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, अनंत समतल आवेशित अचालक प्लेट के समीप वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। ठीक है, यानी जो हमारे अनंत समतल आवेशित अचालक प्लेट है उसके समीप वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए आपको व्यंजक प्राप्त करना है। क्लियर, चलते हैं चैप्टर नंबर थ्री की तरफ, और इसमें हमारे पास है चैप्टर नंबर तीन का नाम है स्थिर विद्युत विभव तथा वैद्युत धारिता। इससे न्यूमेरिकल आने के ज़्यादा चांस है। ठीक है, तो इसके आप लोग न्यूमेरिकल भी देख लीजिए, मैंने इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल का वीडियो भी बनाए हैं, तो आप वहाँ से न्यूमेरिकल भी देख सकते हैं। इसका न्यूमेरिकल आने के ज़्यादा चांस है, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे क्या दिया गया है कि वैद्युत विभव तथा वैद्युत विभवांतर, वैद्युत विभव तथा वैद्युत विभवांतर, ठीक है, इनकी आपको परिभाषा पढ़नी है, मात्रक पढ़ने हैं। ठीक है, सेकंड दिया गया है कि संधारित्र का समांतर संयोजन एवं श्रेणी संयोजन, यानी संधारित्र जो हमारे हैं उनका समांतर संयोजन और श्रेणी क्रम संयोजन में आपको फार्मूला निकालना है। जैसे समांतर क्रम में होता है सी बराबर होता है C one plus C two plus C three, श्रेणी क्रम में होता है one upon C one, C बराबर होता है one upon C one plus one upon C two और वन अपॉन सी थ्री, ये होता है हमारा श्रेणी क्रम में। तो ये आप लोग पढ़ लीजिएगा, इनके डेरिवेशन मैंने आपको करा रखे हैं तो उनको आप लोग देख लीजिएगा।
अगला है क्वेश्चन नंबर तीन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, संधारित्र के ऊर्जा घनत्व, ये लिखा है घनत्व, ठीक है, ऊर्जा घनत्व से क्या तात्पर्य है, ठीक है, ये ऊर्जा घनत्व लिखा हुआ है तो इसको आप करेक्ट कर लीजिए, ठीक है, संधारित्र की ऊर्जा घनत्व से क्या तात्पर्य। क्वेश्चन नंबर फोर दिया गया हमें कि किसी वैद्युत द्विध्रुव की अक्षीय स्थिति में किसी बिंदु पर वैद्युत विभव, ये विभव है, वैद्युत विभव का सूत्र ज्ञात कीजिए, ठीक है, अक्षीय स्थिति में वैद्युत विभव का सूत्र ज्ञात करना है। यहीं पे आप एक चीज और कर लीजिएगा, निरक्षीय स्थिति, निरक्षीय स्थिति वाला और कर लीजिएगा, ठीक है, अक्षीय और निरक्षीय दोनों स्थिति में आप वैद्युत विभव का सूत्र ज्ञात कीजिए। ओके, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। फाइव क्या दिया गया है कि समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता के लिए सूत्र का निगमन कीजिए जब इसकी प्लेटों के बीच आंशिक रूप से परावैद्युत पदार्थ रखा हो। परावैद्युत पदार्थ जो होता है हमारा, उसे हम लोग के से डिनोट करते हैं, ठीक है। जब ये पदार्थ रखा हो तब आपको फार्मूला ज्ञात करना, तो ये आप डेरिवेशन कर लीजिएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि समविभव पृष्ठ से क्या तात्पर्य है, यानी जो हमारा समविभव पृष्ठ है उससे क्या तात्पर्य है, तो ये भी आप देख लीजिएगा समविभव पृष्ठ वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, समांतर प्लेट, समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का व्यंजक का निगमन कीजिए, यानी समांतर प्लेट संधारित्र की जो धारिता है उसके सूत्र का आपको निगमन करना, जो मैंने अभी आपको ऊपर बताया। समांतर के लिए क्या करना आपको C one plus C two plus C three, इसका आपको निगमन करना पड़ेगा। आगे चलते हैं हम लोग, बांडेग्राफ जनित्र, ठीक है, इसको आप लोग देख लीजिए, बांडेग्राफ जनित्र को आप देख लीजिएगा एक बार, ठीक है, इसका भी आप पूरा चित्र सहित इसको तैयार कर लें। उसके बाद आता है वैद्युत चालन तथा ओम का नियम, ठीक, तो देखिए इसमें आपको क्या पढ़ना, विशिष्ट प्रतिरोध, यानी कि आपको रो पढ़ना है, रो बराबर, ठीक है, आपने फार्मूला होगा आर बराबर फार्मूला होता है रो एल अपॉन ए वाला, इस सूत्र को आप लोग देख लीजिएगा। अनुगमन वेग यानी बी डी बराबर है, या इसको हम लोग बोलते हैं अपवाह वेग, आपने सुना होगा, तो अपवाह वेग के नाम से भी ये जाना जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है ओम, ओम का नियम यानी आर बराबर जो फार्मूला होता है बी अपान आई, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा और इनके मात्रक भी पढ़ लीजिएगा। आपका जो पेपर आएगा सेवेंटी नंबर का, उसमें सेवेंटी में से सेवेंटी नंबर आएंगे। आप जितना मैं आपको बता रहा हूँ उतना आप तैयार कर लीजिए। ओके, चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर की तरफ।
नेक्स्ट चैप्टर है किरचॉफ का नियम तथा वैद्युत परिपथ, ठीक है। इसमें आपको क्या पढ़ना है, इसमें आपको पढ़ना सेल का विद्युत वाहक बल यानी कि ई एम एफ के बारे में आपको पढ़ना है, विभव मापी आपको पढ़ना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। किरचॉफ का नियम पढ़ना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये 2025 के एग्जाम में आएंगे, कंपलसरी 100% आएगा ये, ठीक है। तो इसको आप बिल्कुल मिस मत करें, नोट कर लें इसको। उसके बाद 4 नंबर है व्हीटस्टोन सेतु, ये भी B B I M P, ठीक है, इसको भी 2025 के लिए आप नोट कर लीजिए। दोनों फिलहाल में ये चारों क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन लास्ट के 3 और 4 ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 3 और 4 ये वाले, ओके। तो आप लोग इनको अच्छे से थोड़ा तैयार करें, क्लियर। आगे चलते हैं हम लोग। अगला चैप्टर है विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, ठीक है, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव से इसमें आपको एम्पियर का परिपथीय नियम आपको तैयार कर लेना है, चुंबकीय क्षेत्र आपको पढ़ लेना है, चुंबकशीलता आपको पढ़नी है, और धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ये भी आपको पढ़ना है, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है इसी में क्वेश्चन नंबर 5, बायो सेवार्ट नियम, V V I M P question 2025 के एग्जाम के लिए, ठीक है। तो इसको आप लोग अच्छे से तैयार करें, बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं। 6 क्वेश्चन दिया गया है इसी चैप्टर में। 6 आपको पढ़ना है कि दो समांतर धारावाही चालकों के बीच लगने वाले बल, यानी दो समांतर प्लेट जो हमारे थी उनमें धारावाही प्लेटों के बीच जो बल लगता है इनके, उनका सूत्र का निगमन आपको करना है, ओके। नेक्स्ट चैप्टर हमारे पास है, नेक्स्ट चैप्टर है कि धारा लूप पर बल युग्म का आघूर्ण, ठीक है, बल युग्म का आघूर्ण। तो नेक्स्ट चैप्टर क्या है, धारावाही लूप पर बल युग्म का आघूर्ण या चल कुंडली धारा मापी। ये भी क्वेश्चन में कई बार पूछी गई है, चल कुंडली धारा मापी क्या है, ठीक है। तो इसको आप लोग तैयार कर लें। इसमें आपको तैयार करना है नंबर 1, धारा मापी की सुग्राहिता तथा वोल्टेज सुग्राहिता, ठीक है। धारा मापी सुग्राहिता पढ़नी है आपको, वोल्टेज की सुग्राहिता भी पढ़नी है। उसके बाद आपको इसमें पढ़ना है एक समान क्षेत्र में धारावाही लूप पर बल का आघूर्ण यानी बल युग्म का आघूर्ण आपको पढ़ना है, और चल कुंडली धारा मापी अभी मैंने आपको बताया, ये आपको पढ़ लीजिएगा, ये एग्जाम में 2025 के लिए आईएमपी क्वेश्चन होने वाला है, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग।
अगला चैप्टर है हमारे पास पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र। पृथ्वी का चुंबकीय, इसमें आपको पढ़ लेना है, भूचुंबकत्व पढ़ना है आपको, और दो पॉइंट और है, ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ। इनमें से एक क्वेश्चन आएगा, एक डेफिनेशन पूछेगा, ठीक है, इनमें से पूछेगा। देखिए सेकंड वाले में से पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की क्षैतिज घटक, क्षैतिज घटक को हम लोग बी एस से लिखते थे, ये आपको पढ़ना है। घटक, ऊर्ध्व घटक, ऊर्ध्व घटक को हम लोग बी बी से लिखते थे, घटक तथा नमन कोण, इसकी आपको परिभाषा याद करनी है विद फार्मूला। ओके, तो नमन कोण इसमें इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्वेश्चन नंबर तीन में आपको क्या करना है, दिक्पात कोण, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। नमन कोण यहाँ फिर से दे दिया गया तो ये भी इंपॉर्टेंट है। तथा पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के क्षैतिज घटक की परिभाषा दीजिए। ओके, तो ये आप तीनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट कर लें और इनको आप लर्न कर लीजिए। आगे चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट चैप्टर है हमारे पास वैद्युत चुंबकीय प्रेरण। ठीक है, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण, तो इसमें तो आपको क्या पढ़ना है, स्वप्रेरण गुणांक आपको पढ़ना है, स्वप्रेरकत्व आपको पढ़ना है, अन्योन्य प्रेरण गुणांक ये इंपॉर्टेंट रहेगा। ठीक है, अन्योन्य प्रेरण गुणांक वाला इंपॉर्टेंट रहेगा। उसके बाद चार नंबर में आपको पढ़ना है लंबी धारावाही परिनालिका के स्वप्रेरकत्व का सूत्र पढ़ना है आपको। और पाँच नंबर में आपको पढ़ना है फैराडे का नियम आपको पढ़ना है। ठीक है, फैराडे का नियम। आगे चलते हैं हम लोग, इसमें छह नंबर पे आपको पढ़ना है विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम पढ़ना, विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम आपको पढ़ लेना। अगला चैप्टर है प्रत्यावर्ती धारा। ठीक है, प्रत्यावर्ती धारा से मिनिमम फाइव नंबर का एक क्वेश्चन आपको मिलने वाला है कंफर्म। और देखिए कौन सा मिलेगा वो भी मैं आपको यही बता देता हूँ। नंबर एक वाला क्वेश्चन आपको पाँच नंबर में हंड्रेड परसेंट मिलने वाला है, इसको आप तैयार कर लीजिए। क्या करना है आपको, देखिए प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में एलसीआर श्रेणी क्रम में जुड़े हैं, परिपथ की प्रतिबाधा तथा कला कोण का व्यंजक लिखिए। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग देख लीजिए। और ये अगर क्वेश्चन नहीं आता तो इसी क्वेश्चन पे आधारित एक आंकिक प्रश्न आएगा, ठीक है, लेकिन आएगा पाँच मार्क्स का अवश्य। ठीक है, अगला क्या है आपको पढ़ना है इसमें, इसमें आपको पढ़ना है प्रत्यावर्ती धारा शक्ति के लिए सूत्र आपको पढ़ना है, अनुनादी परिपथ आपको पढ़ने हैं, मैंने आपको सभी क्लास में पढ़ाए हैं ऑफलाइन क्लास में। और आपको ट्रांसफार्मर पढ़ना है, ट्रांसफार्मर बी बी I am P है दो हज़ार पच्चीस के लिए, तो इसको भी आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। ओके, आगे चलते हैं न्यू चैप्टर की तरफ।
न्यू चैप्टर हमारे पास है विद्युत चुंबकीय तरंगें, ठीक है, विद्युत चुंबकीय तरंगें। तो विद्युत चुंबकीय तरंगों में आपको केवल पढ़ना है विद्युत चुंबकीय तरंगें और उनके स्पेक्ट्रम के बारे में पढ़ना है, ठीक। और इसमें आपको पढ़ लेना है एक्स किरणें क्या है, ठीक है, ये दो चीज़ें पढ़ लीजिए, बाकी ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर नहीं है। आगे आता है प्रकाश का अपवर्तन, ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है और इससे न्यूमेरिकल भी और डेरिवेशन दोनों आते हैं। प्रकाश का अपवर्तन, देखिए इसमें पहले ही हमारे पास जो क्वेश्चन है वो दिया गया है कि प्रकाश के वेग के पदों में अपवर्तनांक का सूत्र लिखिए, इंपॉर्टेंट है। नंबर सेकंड का आ गया क्रांतिक कोण क्या है, सी बराबर क्या होता है वो आपको बताना है। प्रकाश का अपवर्तन, ठीक है, ये अपवर्तन लिखा है तो अपवर्तन आपको बताना है और प्रकाश तंतु आपको बताना है, ठीक। ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पहला क्वेश्चन देख लीजिए, पहला टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फिलहाल में। ठीक है, अगला है हमारे पास चैप्टर गोलीय पृष्ठ पर प्रकाश का अपवर्तन एवं लेंस पे अपवर्तन, ठीक है। तो इसमें आपको पढ़नी है लेंस की क्षमता, लेंस द्वारा प्रकाश के अपवर्तन के लिए न्यूटन का सूत्र, और इसमें आपको पढ़ना है फोकस, क्या पढ़ना है आपको, फोकस भी पढ़ लेना है, ठीक। नेक्स्ट चैप्टर प्रिज्म द्वारा प्रकाश का अपवर्तन, इसमें हम देख लेते हैं आपको क्या क्या पढ़ना है जल्दी से। तो इसमें आपको जो पहला दिया गया है ये है B B I M P 2025 के लिए प्रिज्म के पदार्थ के अपवर्तनांक का सूत्र, यानी आपको ये निकालना है एन बराबर जो फार्मूला होता है sine lambda m plus a upon two upon में होता है साइन ए बाई टू वाला फार्मूला आपको पढ़ना है, ठीक। सेकेंड आपको दिया है किसी प्रिज्म के लिए आपतन कोण तथा विचलन कोण, ये जो मिलन कोण लिखा है यहाँ पे आप लिखेंगे विचलन कोण, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ विचलन कोण के बीच ग्राफ खींचिए, ठीक है। अगला हमारे पास है यदि किसी प्रिज्म के लिए प्रिज्म कोण तथा न्यूनतम विचलन कोण दोनों का मान कैसा हो, समान हो, तो प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक ज्ञात कीजिए। जब विचलन कोण हमारा और प्रिज्म कोण दोनों के मान कैसे हो हमारे समान हो, तब आपको अपवर्तनांक ज्ञात करना, ठीक है। अगला हमारे पास टॉपिक है प्रकाशिक उपकरण, इसमें आपको खगोलीय दूरदर्शी पढ़ लेना है, मानव नेत्र तथा उसका दोष आपको पढ़ लेना है, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी आपको पढ़ना है और परावर्तक दूरदर्शी आपको पढ़ लेना है। ओके, ये चारों टॉपिक आप पढ़ लीजिए। इसमें से सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट जो होने वाला है वो ये वाला और ये वाला, ठीक, तो आप पढ़ लीजिएगा। आगे अगला टॉपिक है प्रकाश वैद्युत प्रभाव एवं तरंगें। प्रकाश वैद्युत प्रभाव एवं तरंगें, देखिए इनमें आपको क्या क्या पढ़ना है।
इसमें आपको पढ़ना है प्रकाश की प्रकृति के बारे में पढ़ना है कि प्रकाश क्या है, उसकी प्रकृति कैसी है। दूसरा आपको पढ़ना है हाइगेंस का तरंग सिद्धांत। इसमें आपको पढ़ना है अपवर्तन के नियम की व्याख्या और परावर्तन के नियम की व्याख्या, दोनों ही आपको पढ़नी है, एग्जाम में कई बार आई है। उसके बाद आपको पढ़ना है तरंगाग्र, यानी तरंगाग्र क्या होता है इसके बारे में आपको पढ़ना है, ठीक। नेक्स्ट चैप्टर हमारे पास है प्रकाश का व्यतिकरण। क्या है? प्रकाश का व्यतिकरण, ठीक है। अब देखिए प्रकाश का व्यतिकरण क्या होता है, इसमें होता है नंबर एक हमें पढ़ना है अध्यारोपण का सिद्धांत हमें पढ़ना, जो मैंने आपको बताया था बाई बराबर Y one plus Y two, तो यहाँ से हमने फार्मूला फाइंड किया था, वीडियो ऑलरेडी बना हुआ है, ठीक है। दूसरा आपको पढ़ना कला संबंध स्रोत के बारे में पढ़ना है, व्यतिकरण से फिन चौड़ाई पढ़नी है आपको और व्यतिकरण के बारे में पढ़ना। एक और हेडिंग आप जा लीजिए, दो तरंगों, दो तरंगों द्वारा व्यतिकरण, जो हमारा आर स्क्वायर वाला फार्मूला निकलेगा, ए वन का स्क्वायर ए टू का square two A one A two cos theta वाला, ये भी आप लोग कर लीजिए। ओके, आगे चलते हैं प्रकाश का विवर्तन। इसमें आपको केवल प्रकाश का विवर्तन पढ़ना है और फ्रेनल दूरी आपको पढ़नी है। ओके, अगला चैप्टर आपके पास क्या है, प्रकाश वैद्युत प्रभाव एवं द्रव्य तरंगें। तो इसमें आपको पढ़ना है इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन प्रकाश आपको पढ़ना है, यानी इलेक्ट्रॉन कैसे उत्सर्जन करते हैं प्रकाश का, वो पढ़ना है। और ये आपको पढ़ना है वैद्युत प्रभाव पढ़ना आपको, और डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य आपको पढ़नी है, और द्रव्य तरंग की प्रकृति आपको पढ़नी है। ओके, ये आप लोग देख लीजिएगा। अगला हमारे पास है परमाणु संरचना तथा हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, ये स्पेक्ट्रम लिखा है यहाँ पे, ठीक है। तो इसमें आपको रदरफोर्ड का अल्फा का प्रकीर्णन पढ़ना है, रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल आपको पढ़ना है, रदरफोर्ड वो हाइड्रोजन का परमाणु मॉडल पढ़ना बोर वाला, और स्पेक्ट्रम के बारे में पढ़ना है, ठीक। इनके सोलूशन मैं अभी करा दूंगा, अगर आपको नहीं मिलते तो आप कमेंट में करते जाइए, मैं उनका सोलूशन बताऊंगा बाद में, ठीक है। अगला चैप्टर हमारा है नाभिक की संरचना, एक चैप्टर और बचा है इसके बाद, नाभिक की संरचना। इसमें आपको नाभिक की त्रिज्या पढ़नी है, नाभिकों का वर्गीकरण यानी समन्यूट्रॉनिक, समप्रोटॉनिक, समस्थानिक, इनके बारे में आपको पढ़ना है। उसके बाद आपको पढ़ना है नाभिकीय बल, ठीक है, नाभिकीय बल क्या है इसकी आपको परिभाषा पढ़नी है। और लास्ट चैप्टर हमारे पास अभी आएगा पीएन वाला है, ठीक है। और चौथा इसमें आपको पढ़ लेना परमाणु द्रव्यमान एवं परमाणु क्रमांक के बारे में पढ़ लेना है, ठीक है। और नेक्स्ट हमारे पास है नाभिकीय ऊर्जा, इसमें आपको पढ़ना द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण, यानी ई बराबर जो फार्मूला होता है एम सी स्क्वायर, इसको आप लोग पढ़ना आइंस्टीन वाला। द्रव्यमान क्षति आपको पढ़नी है, द्रव्यमान क्षति होती है डेल्टा ई बराबर, तो इसको हम लिखते हैं जेड एम पी माइनस का हो जाता प्लस होता है हमारे पास ए माइनस जेड ब्रैकेट में एम एन और ब्रैकेट क्लोज और प्लस होता है हमारे पास माइनस करेंगे एम एन, ठीक है। तो ये हमारे पास फार्मूला होता है, आप लोग देख लीजिएगा। इसमें आपको पढ़ना है नाभिकीय संलयन अपक्रिया आपको पढ़नी है और नाभिकीय विखंडन अपक्रिया आपको पढ़नी है, ठीक है। ये दोनों नीचे के जो टॉपिक दिए गए दोनों आईएमपी, ओके। और हम लोग देख लेते हैं इसमें आपको क्या पढ़ना है, अर्धचालक एवं संधि डायोड, ये हमारा लास्ट चैप्टर है, अर्धचालक एवं संधि डायोड। इसमें आपको पढ़ना है ठोसों में ऊर्जा बैंड पढ़ना, पीएन संधि डायोड आपको पढ़ना है और प्रकाश ऊर्जा डायोड आपको पढ़ना है, ठीक है। इसमें फोटो डायोड भी आपको पढ़ना है और एक दो टॉपिक हैं वो आप देख लीजिए। पांचवा हमारे पास है इसमें सौर ऊर्जा वाला, ठीक है, सौर ऊर्जा के बारे में भी आप पढ़ लीजिए, ठीक। ठीक है, आशा करते हैं इसमें बताए गए यूपी बोर्ड 2012 के जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं वो आप अच्छे से तैयार कर लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो अब मैं आपको बता दूं कि इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो इसके लिए आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ का जो हमारा चार्ज था उसको हमने कम करके, अगर आपने हमारे वीडियो देखा है, वीडियो का ये लिंक हमें आप सेंड करेंगे तो आपको ओनली फोर्टी नाइन रुपीज़ पे करने पड़ेंगे और इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। नंबर आप कहाँ से लेंगे, मैंने जो हमारे लिंक आपको दिया गया वहाँ से भी ले सकते हैं या आप हमारा यहाँ से भी नंबर देख सकते हैं। ये आपको नंबर दिया गया हमारा, इस नंबर पे आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट भेजिए, वीडियो का लिंक भेजिए और मैं आपको ओनली फोर्टी नाइन रुपीज़ में ये प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। आपको सलूशन भी मैं इसका दूंगा और पीडीएफ भी इसकी मैं आपको दे दूंगा, ठीक है फ्रेंड। तो आशा करते हैं आज जो मैंने आपको जितने भी टॉपिक बताए हैं क्लास ट्वेल्थ Physics के इम्पोर्टेंट टॉपिक थे, ये कई बार एग्जाम में आए हुए थे, वो मैं लेके आपके लिए आया था। Okay, thank you friends.